पेरेंट्स कह रहे थे आप करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, लेकिन समय अनुसार अब बदलते हुए पेरेंट को
तुम भगवान हो, अहम ब्रह्मास्मि याद रखो, ब्रह्मा तुम हो, रचनाकार तुम हो। खुदा खुद, खुद वर्ड से खुदा बनाया ना, एक डंडा ही तो लगा है।
सोचते हैं कि बच्चा है वो औरत कैसे, लड़की कैसे गाना गाएगी, उसके भाव क्या होंगे, उस किस तरह से नाचेगी।
बुरा बुरा ही हो।
बिल्कुल उसका फल बुरा पाओगे, अगर अच्छा करोगे तो उसका फल निश्चित तौर से अच्छा पाओगे।
नमस्कार, Omshanti. आबू रोड शांतिवन के मनमोहिनी कॉम्प्लेक्स में स्थित Godlywood Studio में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Ek Mulakat की आज के श्रृंखला में हमारे बीच में मौजूद है एक ऐसे मेहमान जो युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत है, Om Raje निंबालकर जी। आप MLA हैं शिवसेना उस्मानाबाद महाराष्ट्र से, और आपके बारे में मैं खास बात ये बताना चाहूंगी कि आप मात्र 26 साल की उम्र में ही MLA के पद पर नियुक्त हो गए थे महाराष्ट्र असेंबली में। इनका जीवन न केवल युवाओं के लिए बल्कि हम सभी के लिए और राजनेताओं के लिए एक मिसाल है, क्योंकि इनका जो मूल्यनिष्ठ जीवन और आध्यात्मिकता का जो समावेश जीवन में किया है, ये अपने आप में ही प्रेरणा स्रोत है। तो Om Raje जी, आपका स्टूडियो में पधारने के लिए हार्दिक स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे, क्योंकि आप, अ, यंगेस्ट या फिर ये कह सकते हैं मोस्ट जूनियर, अ, MLA हैं अपनी महाराष्ट्र असेंबली में, तो इतने कम, अ, इतने कम उम्र में इतनी अच्छी पोजीशन, एक बहुत बड़ी अचीवमेंट पर आप पहुंचे हैं।
जी।
क्या आपकी लाइफ में कोई ऐसी बातें हुई हैं या फिर कोई क्या बातों ने आपको प्रेरित किया जो आप इस मुकाम तक आ जाए हैं?
जी, इसके पीछे भी बहुत एक इंसिडेंस है। वैसे मेरे पिताजी पॉलिटिक्स में थे 1992 से, वो उनका काम चल रहा था, बहुत अच्छी तरीके से काम करते थे वो पॉलिटिक्स में, यानी एक मास लीडर थे। 2006 में अ, मेरे पिताजी जिसको अपोज कर रहे थे, डॉक्टर पद्मसिंह पाटिल बोल के हैं, वो भी एक, अ, उनके अपो-, अपोनेंट थे।
जी।
तो 2003 में जो इलेक्शन हुआ महाराष्ट्र विधानसभा असेंबली का, तो मेरे पिताजी, अ, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट बोल के उनके सामने अपक्ष खड़े हुए थे।
तो उसके बाद वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट होने के बाद मेरे पिताजी केवल 484 वोट से वो इलेक्शन हार गए थे। तो इस, इस ये जो बात थी, ये पद्म, पद्म सिंह पाटिल जो थे मेरे अपोज में पिताजी की, तो उनको बहुत खटक रही थी कि मेरे पिताजी एक पॉलिटिकल राइवल तैयार हो रहा था उनके बीच में, एक अपोनेंट तैयार होता हो रहा था, स्ट्रांग हो रहा था, क्योंकि 30-35 साल से उनकी ही सत्ता थी और एक अपोनेंट खड़ा हो रहा था। उस दौरान मैं 2006 तक मैं प-, पढ़ाई कर रहा था, इंजीनियरिंग कॉलेज में मेरा एडमिशन था, ले लिया था, और वैसे भी मेरा कोई इंटरेस्ट ही नहीं था राजनीति, यानी मैं बहुत इसको यानी देखता भी नहीं, पसंद भी नहीं करता था, बहुत बहुत दूर रहता था, मेरे पसंदीदा फील्ड ही नहीं था।
दूर रहते थे पसंद। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
लेकिन 2006 में मैंने ये, अ, मुझे सब ये बातें जब समझ में आई तो मैंने तय कर लिया कि जिस कारण मेरे पिताजी को, अ, की हत्या हुई है, उनको जिस प्रकार से खत्म कर दिया, यानी हत्या कर दी, तो उसके पीछे का इंटेंशन जो था उनका कि मेरे अपोज में कोई भी पॉलिटिकल आदमी नहीं आना चाहिए, कोई भी नहीं खड़ा रहना चाहिए, अगर खड़ा हो गया तो मैं इस तरह उसको खत्म कर दूंगा।
हम्म, हम्म।
तो ये इंटेंशन जो थी, ये वृत्ति जो थी, तो उसको अपोज करने के लिए मैंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया। और उसका मेरा एम एक ही था कि उस आदमी के दिमाग में मुझे ये बात डालने की थी कि कभी आपकी जो राजनीति है ऐसे काम नहीं कर सकती, नहीं चल सकती थी, तो उनको अपोज करने के लिए और दूसरा एक अपोनेंट उसी प्रकार का उतनी ही ताकत वाला एक अपोनेंट आपके सामने खड़ा रह सकता है, भले ही उसको राजनीति की कोई, अ, बैकग्राउंड नहीं हो, अगर उसको कोई, अ, अनुभव नहीं हो, फिर भी वो खड़ा रह सकता है।
हम्म।
ये दिखाने के लिए मैंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना चालू कर दिया। और एक बात बताता हूं कि वहां की जनता ने भी मुझे अप्रिशिएट किया। और उसके बाद मैं, अ, पहले तेरना शुगर फैक्ट्री का इलेक्शन मैंने कॉन्टेस्ट किया, वो भी मैंने जीत लिया। उसके बाद जिला परिषद का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, वो भी मैंने जीत लिया। उसके बाद MLA असेंबली का इलेक्शन मैंने कॉन्टेस्ट किया, वो भी शिवसेना पार्टी के माध्यम से मैंने जीत लिया। और इसके बाद मैं लोगों को बताना चालू कर दिया कि एक्चुअल पॉलिटिक्स किसके लिए होता है, खाली MLA एमपी बनकर घूमने के लिए नहीं होता पॉलिटिक्स।
जी, जी।
ये इसके लिए होता है कि वो लोग आपको वोट देके चुन के देते हैं, आपको प्रथम नागरिकता की जो कमान आपके हाथ में सौंपी गई होती है कि तुम जाओ, कुछ तो हमारा भला करो, कुछ तो हमारा ठीक ठाक करो।
हम्म।
और उ-, उन सारे लोगों की हमसे बहुत सारी अपेक्षाएं होती है। मैं तो ऐसा मानकर चलता हूं कि जो लोग वोट डालते हैं वो वोट का उपकार हमारे ऊपर है, वो वोट की बहुत, अ, उपकार है, और उससे उतराई होने के लिए, उससे उनको उनका हक दिलाने के लिए हमको हर प्रत्येक मिनट प्रत्येक क्षण हमको काम करना चाहिए, उनके लिए काम करना चाहिए। इस प्रकार का मानते हुए मैं काम करता हूं। और आज भी जितना मेरे से हो सकता है वो भी प्रामाणिकता से मैं करने की कोशिश करता हूं। और ये जो सब बेसमेंट है, वैसे तो लोगों को Om Raje कोई पता नहीं था, केवल मेरे पिताजी का जो बैकग्राउंड था, मेरे पिताजी जो मास लीडर थे, तो उनकी सारी पुण्याई थी मैंने जो प-, फर्स्ट इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया तो, तो उसके लिए लोगों ने मुझे चुना। और उसके बाद अभी जो इलेक्शन हो गए, हो गया अगली 2014 में, तो उसमें जब जरूर मेरा काम देखेगा, मेरा काम बोलेगा।
मतलब आपने अपनी लाइफ को समाज सेवा के लिए समर्पित किया।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
उससे पहले आपका कोई इंटरेस्ट नहीं था राजनीति में।
जी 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 जी
और आप शिवसेना से जुड़े हुए हैं, अ, क्योंकि आप आध्यात्मिकता से भी जुड़े हैं, कि आध्यात्मिक व्यक्ति भी आप हैं, और आध्यात्मिकता मतलब एक शांति, शांति का अनुभव।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो आप ये दोनों का जो समावेश है, ये समन्वय है, ये कैसे कर पाते हैं?
आपने बहुत सही क्वेश्चन पूछा। वैसे शिवसेना के बारे में जो लोगों की राय है वो एग्रेसिव है। हाँ, लोगों के कामों के लिए, लोगों के हक के लिए एग्रेसिव है शिवसेना पार्टी, उसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
लेकिन मैं भी मेरे जब शिवसेना पार्टी से जुड़ा मैं 2008 से, 2007-8 से, तब मेरे काम का तरीका ये था कि हम भी वैसे ही करते थे। जाकर सपोज अगर कुछ काम करवाना हो, अगर वो जो ब्यूरोक्रेट से, क्राट से जो अधिकारी है वो काम नहीं करते थे, जो गोर गरीब किसान है उनको बहुत तकलीफें देते थे, तो हम भी उसी तरह धरने पे बैठ जाते, नहीं तो उसको ऑफिस को ताला लगाते, तो इस प्रकार से चलता था। लेकिन मैं जब से Brahma Kumaris विश्वविद्यालय के माध्यम से प्रजापिता Brahma Kumaris से जुड़ा हुआ, उसके बाद मैंने कोर्स किया 7 दिन का। इसके पीछे का जो नॉलेज है वो मैंने आत्मसात किया और उसके बाद मैं मेरे में जो ड्रास्टिक चेंज आया वो मैं भी आप, आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि पहले हम जाके एग्रेसिव होते थे, किसी को तो कुछ तो बोलते थे, मारते थे, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी मेरा, मेरा खुद का अनुभव मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी हमारे महाराष्ट्र में बिजली का बहुत सारा प्रॉब्लम है। किसानों को ये बिजली जो है वो कट करती दी जाती है। तो कट करने का तरीका जो है लीगल जो है, यानी गवर्नमेंट ने जो जीआर निकाला है वो इस प्रकार से है कि जिन जिन लोगों ने वैयक्तिक रूप से बिल पे नहीं किया है उन, उन लोगों के वैयक्तिक डिस्कनेक्शन होने चाहिए, यानी पर्सनल डिस्कनेक्शन होने चाहिए।
जी। जी।
लेकिन ये आदि जो सब अधिकारी है वो क्या करते थे कि सारे ट्रांसफार्मर ही बंद कर देते थे, सबस्टेशन ही बंद कर देते थे। तो उसमें प्रॉब्लम ये आता था कि जिस किसान ने बिल भरा है उसका भी बंद और जिसने नहीं भरा है उसका भी बंद।
हम्म।
तो मैं वो जीआर साथ में लेके गया। मेरे मन में भी बहुत गुस्सा था, जाकर ऐसा लग रहा था कि अभी कुछ तो उसको मारूंगा ही। लेकिन जाने के बाद मैंने ये जो अभ्यास किया था 7-8 दिन का, उस वो मेरे mind में आ गया कि ये 7-8 दिन जो मैंने कोर्स किया है, जो सब ज्ञान आत्मसात किया है, तो अगर मैं ऐसे तरह से जाकर वहां पे बर्ताव करूंगा तो मुझे नहीं लगता कि जितना समय मैंने इसमें व्यर्थ मैंने दिया है वो सब व्यर्थ हो जाएगा। और मेरे जो गुरुजी है जिन्होंने मुझे एक 7 दिन का कोर्स किया था अपने भाई जगदाले भाई है, तो उन्होंने मुझे बताया, तो अगर सपोज ये बात में तो न्यूज़पेपर में आ ही जाती, तो उनको भी उनको भी थोड़ा दुख होता कि मैं इतने 7 दिन से इनको समझा रहा हूँ और इन्होंने दूसरे दिन जाके क्या किया।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी बातें दिमाग में मेरे आई और मैंने जाके वहां पे लीगल तरीके से उसका पंचनामा किया कि आप किसानों की जो बिजली है वो डायरेक्ट ट्रांसफार्मर से कट कर रहे हैं, यहाँ की आपको सरकार ने बताया है कि इंडिपेंडेंट कट करो।
हम्म।
तो ये मैंने इसका पंचनामा किया, उसके रिकॉर्ड सब ले लिए और इसका लीगल पंचनामा करके मैंने फिर ऊपर के जो अफसर है उनको बता दिया कि ये इलीगल तरीका है, और उनके ऊपर भी एक डर बैठ गया है कि ये पंचनामा हो गया है तो हमने जो किया है वो इलीगल है। तो इससे बचने के लिए सारे जो मेरे विधानसभा क्षेत्र के जो किसान थे उनके ट्रांसफार्मर पहले उन्होंने चालू कर दिए। और दूसरी बात ये कि मेरी जो ये, ये सब जो काम हुआ वो किसी भी अपशब्द के न उच्चार न करते हुए, किसी भी विचित्र भाषा का उच्चार न करते हुए, कोई गलत काम का उच्चार न करते हुए, एकदम शांति के तरीके से हुआ।
जी।
तो ये बहुत सारा बदलाव मेरे, मेरे खुद में आया है। और मैं यही मानता हूँ कि इससे, ये ज्ञान से जो आपके अंदर जो बदलाव आता है इसकी बहुत जरूरत है आज, मुझे तो ऐसा लगता है। और मेरे में भी जो बदलाव आया है इसका कारण यही है कि जो मैंने विश्वरीय विश्वविद्यालय का जो ये सात दिन का कोर्स है वो किया और वो ज्ञान को आत्मसात करने की कोशिश की, ये सब बातें और ड्रास्टिक चेंजेस जो आए वो केवल इसकी वजह से मुझ में आए हैं।
ये तो कमाल ही अनुभव है आपका कि इतने यंग एज के अंदर जहाँ एक यूथ है, आज देखते हैं हम यूथ कहाँ पर है और आप भी एक युवा श्रेणी में ही आते हैं और इस आध्यात्मिकता का जो है आपने एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल साबित किया है सभी के सामने, तो बहुत बहुत बड़ी बात है ये।
जी। जी। जी।
और दूसरी बात मैं आपसे जानना चाहूँगी कि एक महाराष्ट्र है, वहाँ पर उसकी जो राजनीति है वो कोऑपरेटिव मूवमेंट पे बेस्ड है और आप स्वयं भी एक शुगर मिल के अ, मालिक हैं, तो आपको क्या लगता है कि कोऑपरेटिव मूवमेंट में अगर हम स्पिरिचुअलिटी को ऐड कर दें, किस तरह के चेंजेस हम ला सकते हैं socity के अंदर?
हम्म हम्म। जी जी। जी जी। जी। ना, नहीं, मैं पहले एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि कोऑपरेटिव बेस में कोई भी एक सिंगल पर्सन मालिक नहीं रहता।
हम्म।
कोऑपरेटिव मूवमेंट ऐसे ही कि सारे किसानों के पैसे वहां पे लगे हुए रहते हैं।
ओके।
तो सारों, सारे जो किसान है उसके जो शेयर होल्डर है, जो सभासद है, वो उसके असली मालिक रहते हैं। आपने बात सही कही, कही कि महाराष्ट्र में कोऑपरेटिव सेक्टर बहुत बड़ा है।
हम्म।
कोऑपरेटिव सेक्टर से ही महाराष्ट्र की राजनीति आगे चलती आई है और जो कुछ विकास भी हुआ है महाराष्ट्र में वो कोऑपरेटिव की वजह से हुआ है।
जी।
लेकिन आज कोऑपरेटिव सेक्टर भी वैसे खस्ताहाल होता चल रहा है महाराष्ट्र में भी। बहुत सारे शुगर मिल्स आज बंद पड़ रही है। तो इसके पीछे का कारण यह है कि जिस प्रकार ये मिलें चलाई गई राजनीति के लिए, उसका फायदा नुकसान नहीं देखा गया मिलों का, खाली राजनीति के लिए उसका इस्तेमाल हुआ।
हम्म।
और उसी के इसमें मैं भी मैं जो शुगर फैक्ट्री चला चलाता हूँ वो 2006 तक मेरे मेरे पास नहीं थी, अपोनेंट के पास थी, डॉक्टर पद्म सिंह पाटिल। उसका इलेक्शन होता है, हर पाँच साल में इलेक्शन होता है। इलेक्शन होने के बाद शेयर होल्डर चुन के देते हैं जो किसी को कमान सौंपनी है फैक्ट्री की।
हम्म।
तो इस प्रकार एक कार्यकाल चलता है। तो मेरे शुगर फैक्ट्री में भी 427 करोड़ का कर्जा था, 427 करोड़ रुपए, बहुत ह्यूज अमाउंट थी।
उसमें ऐसी ही एक दो शुगर फैक्ट्री बन जाती, इतना बड़ा कर्जा था। और इस खस्ता हाल में ये शुगर फैक्ट्री वहां के किसानों ने बड़े विश्वास के साथ मेरे ऊपर सौंपी।
हम्म, हम्म।
तो ये फैक्ट्री का कारोबार मेरे हाथ में ले, लेने के बाद मैंने ये 427 करोड़ का जो कर्जा था वो 287 करोड़ से मैंने कम कर दिया। उतने पैसे मैंने शुगर फैक्ट्री में जो फायदा होता था, जो कि आज तक किसानों को नहीं दिया जा रहा था, नहीं दिखाया जा रहा था, तो उतने अर्निंग होने के बाद इतना पैसा मैंने डीसीसी जिला मध्यवर्ती सहकारी बैंक है उस्मानाबाद की, तो वहां पे भर दिया। और फैक्ट्री के जो सिर के ऊपर कर्जा था, कर्जे का बोझा था, उसके ब्याज भी जब भरना पड़ता था, तो ये कम करने के बाद उसके ऊपर का 78 करोड़ रुपए ब्याज जो है वो भी भर दिया।
हम्म।
तो मैं ये सब करते टाइम लोगों को थोड़ा बुरा लगा, जो किसान थे उनको लगा कि कैसे क्या आप सारे खाली कर्जे का बात क्यों कर रहे हैं, कर्जे का हमसे कुछ लेना देना नहीं, फैक्ट्री के ऊपर है, हम हमको क्यों आप तकलीफ दे रहे हैं।
हम्म।
तो मैंने उनसे कहा कि ये जो ये जो कर्जा है वो फैक्ट्री के ऊपर है, फैक्ट्री से जो कुछ उत्पन्न आएगा, जो कुछ नफा मिलेगा, तो उसमें से जो पैसा आने वाला है, जो कि उसके ऊपर आपका आपका हक है, लेकिन एक कर्जा रहने की वजह से इसके ऊपर ब्याज भी लगता है। 78 करोड़ रुपए ब्याज हमने बैंक को भरा है, तो ये किससे किसके पैसे से जा रहा है?
हम्म।
आपके ही पैसे से जा रहा है, आपके ही मुनाफे से जा रहा है।
हम्म।
तो आप थोड़ा सब्र कीजिए, पहले ये जो कर्जा है वो हमने चुका देते हैं। तो उसके बाद बहुत सारी बातें फैक्ट्री में चल चल रही थी, थोड़े जो वहाँ के अधिकारी है, कर्मचारी है, वो भी थोड़ा नाराज हो रहे थे, उनका भी स्ट्राइक चल रहा था, एक डेढ़ एक लगभग एक साल हो गया मेरे फैक्ट्री में स्ट्राइक था। तो ये सारे निगेटिव बातें हो रही थी। लेकिन इस विश्वविद्यालय का जो मैंने आध्यात्म का माध्यम से मैंने जो अभ्यास किया, जो ज्ञान लिया, उसके बाद मेरी सोच भी बदल गई, मैं पॉजिटिव थिंक करने लगा।
जी।
जो कुछ भी बातें है मैं कभी निगेटिव वे से नहीं लेता था। तो इससे पहले मेरा क्या होता कि मैं कभी भी सोचता तो निगेटिव वे से सोचता कि बुरा ही होगा, खराब ही होगा।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा नहीं, अभी मेरा सोच बदल गई है। मैं जब भी कभी सोचता हूँ तो पॉजिटिव वे से सोचता हूँ, चालू करने का है मेरे को फैक्ट्री, उसे फायदा कमाने का है, ऐसा ही सोचता हूँ। और इसका एक परिणाम स्वरूप मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक साल से जो मेरी स्ट्राइक चल रही थी कर्मचारी की, जो कामगारों की स्ट्राइक चल रही थी, वो स्ट्राइक अभी भी लगभग चार पांच दिन पहले खत्म हो गई। तो ये सब कुछ जो घटा है वो केवल मेरी पॉजिटिव सोच की वजह से घटा है।
जी।
तो पहले मैं ऐसा सोचता कि ये कभी खत्म ही नहीं होगा, नहीं होगा, ऐसे ही नुकसान में रहते जाएगा, किसानों का नुकसान होगा, कामगारों को नुकसान होगा।
हम्म।
तो ये सोच मैंने बदल के ऐसी करी कि नहीं नहीं, ये हड़ताल बिल्कुल खत्म होगी, इससे शुगर फैक्ट्री रन होगी। तो ऐसे सोचने के बाद आज सही में हड़ताल खत्म हो गई और शुगर फैक्ट्री रन करने के लिए भी मदद मिलने लगी। और निश्चित रूप से आज मैं कहता हूं कि बिल्कुल मैं चलाकर उसके ऊपर जो बाकी कर्जा है वो भी चुकता करते, करते जाऊंगा। एक सही बात मैं आपको बताना चाहता हूं एक पॉजिटिव वे से कि आज राजनीति की और राजनीतिक लोगों की तरफ देखने का नजरिया जो है, जो जनता का, भले ही उन्होंने चुन के दिया है हमें, वो उतने माध्यम से आ, क्या बोलते हैं उसको, एक अच्छे नजर से नहीं देखा जाता।
जी।
कोई पॉलिटिशियन है तो उसके तरफ एकदम बेकार नजर से ही देखा जाता है।
जी, आजकल आजकल चेंज हो गया है, नजरिया चेंज हो गया है।
जी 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 जी।
हम्म।
पॉलिटिकल यानी जो सारे टीवी के माध्यम, जी जी जी, राइट राइट राइट।
यानी कि करप्ट, भ्रष्टाचारी, ऐसे ऐसे होता है।
लेकिन मैं एक बात कहना चाहता हूं कि जो हमारी यंग जनरेशन है वो ऐसा नहीं सोचती।
हम्म।
हम कभी वहां से उसका व्यापार के माध्यम से उपयोग करना नहीं चाहते। हम क्या चाहते हैं कि इसका उपयोग लोगों के लिए हो। हम अलग सोच रखने वाले लोग हैं।
हम्म।
हाँ, उसमें हमको तकलीफ होती है कि हम उतना पैसा, यानी जो खराब तरीके से पैसा तो हम नहीं कमाते, तो उस तरीके से हम बांटते भी नहीं है। तो लोगों का थोड़ा बुरा लगता है कि जब भी गणपति के हमारे यहाँ पे बहुत बड़ा फेस्टिवल रहता है, अभी नवरात्रि है, जी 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 जी, तो वहां पे सब गणेश मंडल रहते, पंडाल रहते बड़े बड़े से, तो लोग हम हमारे पास वर्गणी मांगने के लिए आता है कि चलो आप MLA है तो हमको इतना पैसा दे दो।
जी। गणेश चतुर्थी। हम्म। हम्म।
तो मैं उनके बोलता हूँ कि नहीं, मैं तो नहीं दूंगा, क्योंकि मैं गलत तरीके से पैसे नहीं अर्न करता, तो मैं आपको दूं कहां से, मैं ये नहीं कर सकता।
हम्म।
तो उनको थोड़ा बुरा लगा। लेकिन एक बात उन्होंने, मैंने एग्जाम्पल के ऊपर उनको बता दी कि मेरा जो MLA फंड आता है, तो मैं MLA फंड देने के दौरान किसी से भी एक पैसे का भ्रष्टाचार नहीं करता, मैं एक पैसा भी नहीं लेता।
हम्म।
मेरी प्रामाणिक इच्छा ये रह-, रहती है, मेरी मनीषा ये रहती है कि उसका एकदम अच्छे से काम हो, अच्छा काम हो।
हम्म।
तो इस प्रकार का विचार रखते हुए मैं वो काम करता हूँ। तो ये बात अभी लोगों को समझ में आ रही है कि चलो ये ठीक है, हमको नहीं देता वर्गनी पंडाल के लिए, गणपति के लिए, लेकिन ये काम बहुत अच्छा करता है और इन्होंने जो काम किया है उसके माध्यम से, उसमें करप्शन ना होने की वजह से वो काम जो होता है वो भी अच्छा होता है।
हम्म।
तो ऐसी सोच रखने वाले हम लोग हैं।
हम्म।
और वैसे विधानसभा का अभी सारे जो मैनेजमेंट के ये वो कॉलेजेस है, स्कूल है, लेकिन राजनीति के लिए कोई स्कूल नहीं है। हम कहाँ पे जाके पढ़ाई नहीं कर सकते कि जी जी जी, उसके लिए हम जाकर कहीं पढ़ाई नहीं कर सकते।
एकदम। जी, बिल्कुल आपने सही बात कही है, बिल्कुल सही बात कही है।
उसके लिए तो आपके विचार पवित्र होना चाहिए, आपकी मानसिकता पवित्र होनी चाहिए।
हम्म।
ये तो मेरे शुरू से ही है, उसी बेस पे मैं काम करता हूँ। और वहां पे जाके विधानसभा में जाकर भी हम एकदम प्रामाणिक तरीके से काम करते हैं। और ये जो मैंने आपको बात कही कि इसका कोई स्कूल नहीं है, इसकी कोई यूनिवर्सिटी नहीं कि आप जाकर वहां पे इसकी पढ़ाई कर सके।
हम्म।
ये लोगों के बीच में जाकर लोगों की अवस्था देखकर ही हमको सीखना पड़ता है, समझ लेना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और यही बात मैंने समझ ली है और इसी प्रकार से एक प्रामाणिकता के बेस पे मैं काम करते जा रहा हूं। और विधानसभा का जो का, कार्यकाल चलता है, जो कामकाज चलता है, वो उसकी भी पढ़ाई कहीं नहीं रहती। तो मैंने पुस्तक में पढ़ के, यानी किताबों में पढ़ के मैंने नहीं सोचा, अगर नहीं सीखा कि कैसे वहाँ के कामकाज में पार्टिसिपेट करना है, तो वहाँ के हमारे एक MLA गणपतराव देशमुख बोल के लगभग पचास साल से वो MLA है, एसकेपी पार्टी से आते हैं, समा शेकाप बोल के, शेतकरी कामगार पक्ष है, तो उससे आते हैं वो, एकदम पॉजिटिव छवि वाले वो MLA है, पचास साल से काम कर रहे हैं।
जी। हम्म हम्म।
और जब असेंबली का सेशन चालू होता है तो ग्यारह बजे से जब तक सेशन नहीं खत्म होता तब तक वो हाउस में बैठे रहते हैं। उनके जो तारांकित प्रश्न बोल के एक मराठी में रहता है, उधर एक आयुध रहता है उसको, जो विविध माध्यम है प्रश्न उपस्थित करने के लिए विधानसभा में, तो तारांकित प्रश्न है, लक्ष्यवेधी सूचना है, तो उनके कॉन्स्टिट्यूएंस के प्रश्न वो किस प्रकार से वहां पे विधानसभा में लेके आ रहे हैं, किस प्रकार से मंत्रियों से उत्तर ले रहे हैं, उनका काम किस प्रकार से करवा के ले रहे हैं, तो ये सब बातें हमने उनको देखकर सीखी है और उनको देखकर ही हमने ये सब सीखा है और उसी प्रकार से हमारा आज मार्गक्रमण चालू है।
हम्म। हम्म।
और हाँ, बिल्कुल जो जो बातें किसानों के हक में, गोर गरीब लोगों के हक में है, तो वो सारे प्रश्न मैं असेंबली में बिल्कुल उठाता ही उठाता हूँ, उसके ऊपर उत्तर भी लेने का प्रयास करता हूँ और इस प्रकार से एक पॉजिटिव कामकाज करने का तरीका हमारा चल रहा है।
हम्म।
लेकिन एक बात मुझे ऐसे लगती है, मुझे जो देखने में आई चार साढ़े चार साल में, कि कभी भी आप भी आज देखते हैं कि लोकसभा का जब सत्र चालू रहता है तो लोकसभा का सत्र बंद गिरने के बाद या खत्म होने के बाद ब्रेकिंग न्यूज आने चालू होती है कि लोकसभा का जो कामकाज है दिन कर दिन भर के लिए बंद हो गया, खत्म हो गया।
हाँ जी। हम्म।
तो मैंने ऐसी कभी न्यूज नहीं देखी है कि ऐसा नहीं है कि काम बंद ही होता है, बंद भी होता होगा, लेकिन यही कामकाज कभी कभी रात के डेढ़ डेढ़ बजे, बारह बारह बजे तक चलते हैं। हमारे महाराष्ट्र असेंबली का तो चला है, मैं खुद बैठकर पार्टिसिपेट किया है। हमारे जैसे बहुत सारे यंगस्टर MLA हैं वहां पे भी, वो भी अच्छा कामकाज में पार्टिसिपेट करते हैं, लोगों के प्रश्न का उत्तर ढूंढने की कोशिश करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
लेकिन उसकी कभी न्यूज मैंने आती हुई नहीं देखी कि चलो आज विधानसभा का सत्र रात डेढ़ बजे तक चला, बहुत सारे MLA जो है उन्होंने उसमें पार्टिसिपेट किया, ये ये प्रश्न का उत्तर लिया।
हम्म।
तो थोड़ी मीडिया की सोच भी है, वो भी पॉजिटिव तरीके से लेने लेने की जरूरत है। और जब तक हम पॉजिटिव वे से नहीं लेंगे तब तक ये पॉजिटिविटी जो है वो नहीं आएगी। हाँ, खराब होता है तो खराब बोलना ही चाहिए, अगर अच्छा होता है तो अच्छा भी बोलना चाहिए।
तो अ, क्योंकि आप राजनीति से बहुत अब गहराई तक जुड़ चुके हैं एक तरह से, और मैं ये जानना चाहूंगी क्योंकि आपकी जो सकारात्मक सोच है वो आपको अ, कम समय में अधिक सफलता तक लेकर आई है।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल।
तो क्योंकि राजनीति का, जैसे कि हम सभी जानते भी हैं, राजनीति का जो नजरिया है लोगों के दिमाग में वो कहीं ना कहीं नेगेटिव हुआ है। हम देखते हैं कि कैसे घोटाले होते हैं, कैसे मंत्री जो है जेल में जा रहे हैं, लेकिन आप एक युवा अवस्था में है, तो ये क्या आप ऐसा सोचते हैं कि मेरी अपनी सोच से मैं राजनीति का जो नक्शा है वो बदल सकता हूँ?
हम्म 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 हम्म।
कभी आपने ऐसा, ऐसा मिशन या विजन बनाया हो?
हाँ। हाँ बिल्कुल, मैंने आपको जो पहले वो बात बताई लोगों को कि अगर गणपति पंडालों को अगर वर्गणी दी जाती तो लोग खुश होते थे, लेकिन आज मैं नहीं देता तभी भी खुश है।
हाँ जी।
क्यों खुश है कि नहीं काम अच्छा कर रहा है।
हाँ जी।
तो थोड़ा सी, थोड़ी सी तकलीफ होती है क्योंकि आज हम बोल रहे हैं ना कलयुग है बोलते हैं आज, तो उसमें अगर आप थोड़ा अच्छा करना चाहे तो उसका परिणाम भी आपको चुकाना पड़ता है, उसकी जो सारी पीड़ा है वो भी सहनी पड़ती है।
जी, जी, जी।
लेकिन मैं एक सोचता हूँ कि अगर इस प्रकार से हम सार, आज मैं इस ईश्वरीय विद्यालय से जुड़ा हूँ, मेरे मन में जो विचारों का परिवर्तन हुआ, मुझे जो एक संयम बहुत ज़रूरी है राजनीति में, तो वो भी मैंने प्राप्त किया।
हम्म।
एक पॉजिटिव थिंकिंग भी बहुत ज़रूरी है, वो भी मैंने प्राप्त किया।
हम्म।
तो इस प्रकार से मेरा एक कहना है, मेरा एक माध्यम है कि जब भी मैं अभी किसी रैली के लिए जाता हूँ, किसी गांव में अगर जाता हूँ, तो मैं पहले मेरा भाषण नहीं चालू करता, तो मैं पहले ये बताना चालू कर रहा हूँ कि ये क्या है, प्रजापिता Brahmakumaris क्या है, क्या नॉलेज है इसके पीछे, ये किस लिए जरूरी है कि क्योंकि अगर ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप ये ज्ञान पहुंचाएंगे और इस ज्ञान का उपयोग करके ज्यादा से ज्यादा लोग जब इसमें इन्वॉल्व होंगे तो किसी के बीच में स्वार्थ नहीं रहेगा।
जी, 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 जी। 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 हम्म। बिल्कुल।
जो आज सब घोटाले हो रहे हैं, पैसे कमाने की जो भागम भाग चल रही है, ये नहीं होगा।
हम्म।
लोग समझ जाएंगे कि हमारे लिए इतना ही अच्छा है और अच्छा कमाई का फल अच्छा है, बुरे कमाई का फल बुरा है।
हम्म।
ये अगर समझ जाएंगे, संयम रखेंगे, धैर्य रखेंगे, तो इसका एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट वहां उसमें आएगा। और मैं ऐसी कोशिश कर रहा हूं कि ठीक है, अभी मैं पूरे महाराष्ट्र का तो नहीं बता सकता, लेकिन जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में मैं काम करता हूं उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में तो मैं ऐसा सोच रहा हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग प्रजापिता Brahmakumaris से जुड़े, उसके नॉलेज का अध्ययन करें, उनके मन में परिवर्तन हो।
हम्म।
और एक बार लोगों के मन में परिवर्तन हो गया तो अच्छा क्या और बुरा क्या, इसकी पहचान लोग खुद ही कर सकते हैं। तो फिर वहां पे अच्छे काम करने वाले लोगों की तकलीफ नहीं होगी।
जी।
जी, तो ऐसा मेरा तरीका है काम करने का और बिल्कुल पॉजिटिव सोच से मैं काम करता हूँ, पॉजिटिव वे से मैं काम कर, करता हूँ। और ये जब मैं खाली आपकी स्तुति करने के लिए नहीं, नहीं बोला हूँ, मैंने खुद इसका परिणाम मेरे पिताश्री में भी देखा था।
हम्म।
तब मुझे एक कंफ्यूजन था कि ये कैसे क्या ड्रास्टिक चेंजेस मेरे पिताजी के स्वभाव में कैसे आ गए, इतने वो एग्रेसिव थे, एकदम शांत कैसे हो गए।
जी।
तो वो जो प्रश्न था उस प्रश्न का उत्तर खोजने की कोशिश मैं कर रहा था, जिस प्रश्न का उत्तर मुझे प्रजापिता ब्रह्म कुमारी को के को जुड़ने के बाद में समझ में आया। और उससे जुड़ने के बाद आज मैं माउंट आबू भी चला गया कि मुझे देखना है कि इसकी क्या प्राथमिकता है, किस प्रकार से ये काम करती है। और यहाँ पे आकर मैंने देखा कि कितने सारे भाई, कितने सारे ब्रह्म कुमार भाई, कितने सारे ब्रह्म कुमार बहनें अपना पूरा का पूरा जीवन समर्पित करके आज लोगों के लिए, समाज के लिए काम कर रहे हैं।
जी।
एक बहुत बड़ी विचारधारा है, बहुत बड़ा ज्ञान है इसके पीछे। तो इसके माध्यम से निश्चित मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं पॉजिटिव सोचता हूं तो निश्चित हम जो जिस स्वर्णिम युग की अपेक्षा कर रहे, कल्पना कर रहे हैं, अगर उसमें जाने का है तो यही एक माध्यम है, यही एक संस्था है जो हमें उस युग में लेकर जा सकती है, वहां तक आगे बढ़ा सकती है।
कल्पना करते हैं। जी बिल्कुल। हम्म।
ऐसा मेरा खुद का भरोसा है, विश्वास है और मानना भी है।
और क्योंकि आप एक युवा हैं और आजकल हम युवाओं की जो हालत देखते हैं वो कुछ और हो गई है।
जी। हम्म हम्म हम्म
युवा आज नशा करता है, आजकल हम देखते हैं कि वो शोषण भी कर रहा है, अत्याचार भी कर रहा है और ग-, बहुत सारी गलत आदतें, बातें उनमें आती जा रही हैं।
हम्म हम्म जी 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 जी। हम्म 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 हम्म
वहाँ आप एक ऐसे मुकाम पर खड़े हुए हैं जहाँ आप खड़े भी हों, आपके कर्म ही ऐसे हैं कि आप दूसरों को अपने आप ही शिक्षा देते हैं।
हम्म हम्म जी जी।
तो स्पेशली मैं युवाओं के लिए, अ, आपसे कहना चाहूंगी कि आप युवाओं के लिए क्या प्रेरणा देना चाहेंगे कि वो इस जो रास्ते से भटक चुके हैं तो वो रास्ते पे भटके नहीं, वो समाज के लिए एक कारगर व्यक्ति साबित हो।
हम्म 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 जी बिल्कुल। इसका जो बेसमेंट है, हम जब हमारा जब जन्म होता है और जन्म होने के बाद जो हम हमारी आ, क्या बोलते हैं, एक साल के होते हैं, दो साल के होते हैं, जैसे जैसे समय हम इस प्रकृति में व्यतीत करना चालू होता है, तब सबसे जरूरी जो बात होती है वो हमारे ऊपर संस्कार किस प्रकार से हो रहे हैं। क्योंकि मैं आज जो इस प्रकार से बना हुआ हूं, इसके पीछे मेरे माँ बाप के संस्कार मेरे ऊपर का रीजन है उसका।
जी बिल्कुल। सबसे पहले, सबसे पहले गुरु माँ बाप ही है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। तो उन्होंने मुझे अच्छे संस्कार दिए, इसके लिए मैं आज किसी व्यसन के माध्यम से या किसी तरफ से मैं जाता ही नहीं हूँ, क्योंकि मैं मैं ये सोचता हूँ पहले कि अगर मैं कुछ बुरा काम करूंगा तो मेरे माँ बाप का नाम खराब होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सोचता हूं मैं, कोई भी अगर बुरी चीज हमारे नजदीक भी आती है तो ये सोचकर काम करता हूं कि बस ये नहीं कर, ये अगर करूंगा तो मेरे माँ बाप का नाम खराब होगा।
बिल्कुल सही।
और इस प्रकार से अगर सारी जो यूथ है अगर ये सोचने लगे कि हमारे माँ बाप ने जो हमको यहाँ की इस धरती पर जन्म दिया है, ये सबसे बड़ी बात है, हमने बहुत सारा पुण्य किया है इसलिए इस धरती पे जन्म लिया है, तो इस प्रकार इस धरती पर हम किस प्रकार रहना चाहिए, किस प्रकार की सोच रहनी चाहिए, कितने पवित्र विचार हमारे में रहने चाहिए, तो इसका जो शिक्षण है, ये शिक्षण बहुत जरूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है कि टच ऑफ द लाइफ हमारा भी एक कुछ तो प्रॉब्लम program आता है, मुझे एग्जैक्टली नाम पता नहीं उसका, ये जो स्टूडेंट्स है उनके लिए है, touch the touch the light, right right.
Touch the light program है। hmm.
तो इस प्रकार से मूल्यों का शिक्षण कि आप किस प्रकार से जीवन में आपका जीवन व्यतीत करना चाहिए, इसके जो मूल्य है तो ये उसमें बताए जाते हैं।
हम्म।
तो इसका शिक्षण अगर देना चालू हो गया तो आज जो परिस्थिति है वो परिस्थिति की मूल जो वजह है वो है कि मूल्यों का शिक्षण अभी नहीं दिया जा रहा है।
हम्म।
अभी सिर्फ क्या शिक्षण दिया जाता है कि वो इंजीनियरिंग होने का, इंजीनियर होने का है, डॉक्टर होने का है, कमाने का है, राइट राइट राइट, बस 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 बस, इतनी नौकरी मिल जाए, इतना पैसा मिल जाए, यही शिक्षण दिया जा रहा है।
कमाना, कमाने का लक्ष्य रहता है कि इतना लाख मिल जाए, इतना मिल जाए। हम्म।
जब भी वो पहली को जाता है तो उसके पिताजी माताजी बोलते कि तुम्हें डॉक्टर होना है, बारहवीं में अच्छे से मार्क लाओ, बस।
जी।
उसको मूल्यों का शिक्षण कोई नहीं दे रहा है, कोई नहीं बता रहे हैं कि जी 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 जी।
क्योंकि व्यक्ति की कीमत वैसे ही मूल्यों से ही होती है।
तो वो न दे, दे, देने देने की वजह से आज जो परिणाम भुगतने पड़ रही है तो वो माँ बाप को भी भुगतने पड़ रही है, क्योंकि इससे जो जो औलादों को उन्होंने जन्म दिया, वो डॉक्टर हुए, इंजीनियर हुए, तो उन्होंने पहले माँ बाप को ही घर से निकाल दिया।
हम्म। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो उनको माँ बाप की परवाह नहीं रही, क्योंकि उनको उसके मूल्य ही नहीं पता।
मूल्यों की शिक्षा ही, बिल्कुल आधार ही नहीं बनाया गया।
जी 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 जी। तो इस प्रकार का शिक्षण देना बहुत जरूरी है, ऐसा मैं मानता हूँ। संस्कार भी बहुत जरूरी है, ये मैं मानता हूँ, क्योंकि मेरे दादा मेरे दादाजी अभी तक है, वो वो जो जिस प्रकार से व्यवहार करते हैं तो बहुत सरलता से, बहुत सिंपल तरीके से, तो उन उनकी उनको देखकर मैं बड़ा हुआ हूँ। मेरे पिताजी थे, वो भी एकदम सिंपल तरीके से व्यवहार करते थे। किसी को भी अगर काम हो, अगर अड़चन हो तो उसको मदद करने का नेचर था। तो इन सारी बातों में चलते हुए मैं मैं स्वयं जो तैयार हुआ हूँ तो इनके तालीम में तैयार हुआ हूँ, इन संस्कारों की तालीम में तैयार हुआ हूँ। तो अच्छे संस्कारों की अगर आपके ऊपर तालीम होगी तो बुरो बात बुरी बातें का असर कभी आपके ऊपर नहीं गिरेगा, नहीं पड़ेगा। और यूथ को यही बताना चाहता हूं कि आप भी इसी प्रकार से, सिर्फ बोलने से नहीं होगा ये, मैंने बोलने से या आपने आपके बोलने से नहीं होगा, इसके लिए प्रैक्टिकल करना, जी जी जी, वो वो बहुत जरूरी है।
प्रैक्टिकल कर्म करना पड़ेगा, बिल्कुल।
जब तक आप इसके बेस में नहीं जाएंगे, अगर आपका जो program है, कल हमारे देशमुख भाई भी आए थे, आ, उनका भी मैंने कल भाषण सुना program में, तो उन्होंने कहा था कि अभी मेरे स्कूलों में मैं ये सिलेबस कर देने वाला हूँ, अभी मेरे बच्चों को मैं सिलेबस कर देना देने वाला हूँ।
हम्म।
तो मेरा ऐसा मानना है कि महाराष्ट्र की विधानसभा असेंबली में मैं भी आने वाला जो नेक्स्ट विंटर सेशन है वहां पे मैं एक प्रस्ताव लेकर जाने वाला हूं कि आप ये मूल्यों का शिक्षण देने के लिए आप इसका समावेश सिलेबस में कर दीजिए।
जी। बिल्कुल। हम्म।
जो काम आप करना चाहते हैं वो काम इस प्रकार से हो सकता है। और बहुत सारी जो बुरी चीजें हैं, व्यसन है, उसको अगर आप दूर हटाना चाहिए तो सक्षम पीढ़ी हमको तैयार करनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म।
तो उसको तैयार करने के लिए सब बेस जो है वो संस्कारों का है और उसका माध्यम जो है तो ये शिक्षण है। तो इस प्रकार से हम अगर जाएंगे, अगर इस प्रकार से हम बढ़ेंगे, तो मुझे अपेक्षा है, आशा है कि सारे युवा भी अच्छे होंगे और सारे लोग जब अच्छे होंगे तो सारा कामकाज अच्छे से ही चलेगा।
और हम अंत में जाते जाते आपसे कोई बहुत अच्छा सा मैसेज सुनना चाहेंगे जो हमारे दर्शकों के लिए, क्योंकि आपका तो जीवन ही प्रेरणादायक है, क्योंकि 30 साल की उम्र में एक बहुत अच्छे मुकाम पर आप गए हैं और केवल मुकाम ही नहीं हासिल किया है, अपने प्रैक्टिकल कर्म से, प्रैक्टिकल कर्मों की झलक से आपने अनेकों को जो है आईना दिखाया है।
जी जी। हम्म हम्म। जी।
तो दर्शकों के लिए और विशेषकर जो हमारे नेता हैं, युवा नेता हैं, राजनीतिज्ञ जो है हमारे, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम्म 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 हम्म। जी जी। मैं इतना ही बताना चाहता हूँ कि हर बार जब हम सोचते हैं कि ये काम ऐसे प्रामाणिकता से करूँगा तो कैसा होगा, वो काम उस प्रकार करूँगा तो कैसा होगा, लोगों का अच्छा लगेगा क्या, लोगों को कैसा लगेगा, लोगों को अच्छा क्या लगता है, लेकिन परिस्थिति में उनके लिए अच्छा क्या है और लोगों को अच्छा क्या लगता है, ये दोनों डिफरेंट बातें हैं वैसे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और राजनीति में इस दोनों बातों का बहुत ख्याल रखते हैं जो राजनीतिक जो नेता है। तो मैं कभी नहीं सोचता, मैं ये सोचता हूं कि लोगों के लिए अच्छा क्या है, अच्छा क्या लगता है, इसके बारे में मैं कभी नहीं सोचता और उसका विचार भी नहीं करता।
हम्म।
हाँ, उसमें तकलीफ होती है बहुत, उसके लिए बहुत सारा संघर्ष करना पड़ता है, उनकी बुरी बातें सुननी पड़ती है, लेकिन अंत में जाकर जो हमें पता चलता है, जो हमने प्रामाणिक तरीके से जो जो कुछ काम किए है उसका जो फल हमको मिलता है वो प्रामाणिक ही रहता है, वो फल अच्छा ही रहता है।
हम्म। हम्म। जी।
अगर हम ये सोच के करेंगे कि नहीं नहीं ऐसा काम करूंगा तो ज्यादा फोकस में आऊंगा, पब्लिसिटी ज्यादा होंगी, ये काम करूंगा तो ऐसा होगा, ये सोच के मैं कभी काम नहीं करता।
जी, तभी ये कहते हैं कि अच्छा राजा वही होता है जो अपनी प्रजा का ख्याल रखता है।
मैं काम जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, और प्रामाणिकता से प्रजा सिर्फ खाली उनको अच्छा लगता है पब्लिसिटी के लिए ये काम नहीं मैं करना ही नहीं चाहिए।
जी। हाँ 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 हाँ।
आज वही जो यस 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 लोगों को हमारा कर्तव्य है कि आपका का अच्छा किसमें है और अच्छे तरी अच्छे तरीके से काम करने के लिए किस माध्यम से हमको जाना चाहिए।
जिसमें उनकी भलाई छिपी हो। हम्म।
तो उनको भी कुछ जो आचार संहिता बोलते हैं तो उन्होंने भी कुछ तो अपनानी चाहिए, हमने भी कुछ अपनानी चाहिए। कि मैंने आपको जो उदाहरण दिया पहली बार कि मैं एक पैसे का भी किस किधर करप्शन होने भी नहीं देता और करता भी नहीं।
हम्म।
इसके लिए मुझे बाद में अगर सपोज अगला इलेक्शन आएगा तो मैं पैसे तो खर्च नहीं कर पाऊंगा, अगले लोग पैसे खर्च करेंगे, लेकिन इसका परिणाम जो मेरा काम अच्छा है, मैंने पैसे नहीं यानी भ्रष्टाचार नहीं किया, इसकी वजह से जो काम हुआ है वो अच्छा है, वो लोगों के नजर में आ, आता ही है।
जी। हम्म। हम्म।
तो लोग उसका जो आशीर्वाद रहता है, उसकी जो क्या बोलते हैं उसको, हमारे कर्मों का जो फल रहता है, जी जी, तो वो भी अच्छा होगा, ऐसा सोच के मैं काम करता हूं।
फल है। हम्म।
और सारे युवा को भी मेरा एक कहना है कि कभी भी अगर बुरा करोगे तो बिल्कुल उसका फल बुरा पाओगे, अगर अच्छा करोगे तो उसका फल निश्चित तौर से अच्छा पाओगे।
बुरा फल बुरा ही होगा।
उसमें थोड़ा संघर्ष करना पड़ेगा, तकलीफें सहनी पड़ेंगी, लेकिन अंततः उसका फल अच्छा ही रहता है।
हम्म। हम्म।
ये मैंने खुद अनुभव किया है और इसी अनुभव के माध्यम से मैं मेरा जो आगे का लाइफ है, राजनीतिक जो करियर है, वो इसी प्रकार से रहेगा और इसी प्रकार ही चलेगा। और एक बात भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि अन्ना हजारे जी ने बहुत कम लोगों को तब सपोर्ट किया था जब वो इलेक्शन में खड़े हुए थे, तो उनमें से मैं एक हूं कि मुझे भी अन्ना हजारे जी ने सपोर्ट किया था। और निश्चित तौर से मुझे एक अभिमान है कि मैं आज उनकी जो उनकी जो सोच है वो आगे बढ़ाने में, मेरे कॉन्स्टिट्यूएंसी की सोच है वो बदलने में आज मैं किसी ना किसी माध्यम से सफल हुआ हूँ।
हम्म।
तो बिल्कुल यही मेरा आ, सारे युवाओं से विचार है, कहना है कि बिल्कुल अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे, खराब करोगे तो खराब पाओगे।
जी, आपके लिए तो मैं यही कहना चाहूंगी कि आप एक वो, अ, मोमबत्ती हैं जो स्वयं जल करके दूसरों की जिंदगी में उजाला भरती है। और आपकी जो कर्म क्षेत्र में जब आप आते हैं तो कर्मों की गति को हमेशा ध्यान में रखते हैं। ये एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है और बहुत अच्छी बात भी है, क्योंकि इतनी कम उम्र में इतना एक युवा होने के नाते इतना मूल्यनिष्ठ बन पाना पूरे समाज के सामने ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। तो आपका स्टूडियो में पधारने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया, आपका भी धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ हमारे आज के एक युवा मेहमान Om Raje Nimbalkar ji, the most youngest MLA in Maharashtra assembly. तो आज की श्रृंखला हम यही समाप्त करते हैं। नई श्रृंखला में नई कड़ी में हमारे साथ एक नए मेहमान फिर से उपस्थित होंगे। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार, Omshanti.